दोस्तों, suzlon energy की बात तो स्टॉक काफ़ी दिनों से दबाव में दिखाई दे रहा है, जबकि दूसरी तरफ बहुत सारे ऑर्डर मिल रहे हैं। लगातार बड़े ऑर्डर के बावजूद भी बड़ी तेजी नहीं बन पा रही है। तो उसके पीछे रीज़न क्या है, क्यों सुजलॉन इस समय नहीं दौड़ रहा है और क्या आने वाले समय में सुजलॉन में फिर से वैसी ही शानदार तेजी आ सकती है जैसे पिछले दिनों हमने देखी थी जब आठ रुपये का स्टॉक 44 तक चला गया। तो यहाँ पे कुछ बड़ी बातें हैं, कुछ बड़ी अपडेट है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। काफ़ी लोग हैं जो सुजलॉन की परफॉर्मेंस से इस समय मायूस दिख रहे हैं, उनको लग रहा है कि स्टॉक अब नहीं दौड़ेगा और आने वाले समय गिरावट की संभावना बन सकती है। तो यहाँ पे इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि कब सुजलॉन में फिर से तेज़ी की संभावना बनेगी और क्या ये लॉन्ग टर्म में हमें एक बड़ा मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम बाज़ार की बात करें तो आज बाज़ार में हमने पूरे दिन नरमी देखी और क्लोजिंग भी गिरावट के साथ हुई। तो देख सकते कि 71,892 के स्तर पे क्लोजिंग थी, 379 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली, यानी 0.53% लगभग आधा परसेंट की गिरावट थी बीएसई सेंसेक्स में। तो लगातार बाजार में तेजी के बाद अब पिछले दो दिन से यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग का माहौल बनने लगा है, बाजार में नरमी बनी हुई है और इसका असर यहाँ पे सुजलॉन में भी देखने को मिला। स्टॉक की शुरुआत हुई पॉजिटिव 38.70 पर, कल की क्लोजिंग 38.50 के आसपास थी। इंट्राडे में 38.80 का हाई भी बना, लेकिन बिल्कुल ऊपर के लेवल से दबाव देखने को मिला, प्रॉफिट बुकिंग शुरू हुई और इसने 37.10 का लो बना दिया, यानी स्टॉक काफ़ी नीचे गया। कह सकते हैं कि इंट्राडे में लगभग दो रुपये का आपको बड़ा जंप देखने को मिलेगा अप डाउन का। लेकिन आप ये सबसे जो अच्छी बात है इसके लिए कि निचले लेवल से सब ज़बरदस्त रिकवरी भी हुई, कम से कम एक रुपये ऊपर इसने क्लोजिंग दी, यानी 38.10 के आसपास क्लोजिंग है, जबकि इंट्राडे की लो 37.10 की है। ये बहुत अच्छी बात है। आप समझ सकते हो इसे कि निचले लेवल से ज़बरदस्त खरीदारी आ रही है। 1.04% की गिरावट के साथ में इसने क्लोजिंग दी है, तो काफ़ी अच्छी रिकवरी हुई है निचले लेवल से ज़रूर। अब यहाँ पे 37 इंट्राडे का लो है, लेकिन हाई है वो 38.80 का है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखते तो 6.95 52 वीक का लो है, लेकिन जो हाई है वो 44 का है। All time low range 1.70, high 459 के। क्या ये आने वाले समय 459 को फिर से टच करेगा? वॉल्यूम देखें तो आज कम था, पिछले एक महीने पहले इसका 5 करोड़ का वॉल्यूम था, डिलीवरी बेस काम हुआ है। वन वीक पहले 4 करोड़ का पूरा डिलीवरी बेस काम हुआ और कल भी 4 करोड़ का ही वॉल्यूम था, लेकिन आज 3 करोड़ का ही वॉल्यूम हुआ। वॉल्यूम में काफ़ी कम है, ठहराव अच्छा का है। उसके पीछे वजह की जो इंट्राडे ट्रेडिंग पूरी बंद है एएसएम लिस्ट स्टेज 4 में होने की वजह से, और इस वजह से आप देख सकते हो कि कोई खास इतनी बड़ी खरीदारी भी नहीं हुई है।
सबसे जो बड़ी बात है कि भले ही इसमें बड़ी तेज़ी न बनी हो या फिर गिरावट हो, लेकिन स्टॉक तो 38 के आसपास काफ़ी समय से स्टेबल होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आप देख ही सकते हो कि 26 दिसंबर को स्टॉक 36.90 के आसपास था, जहाँ पे 0.9 परसेंट की गिरावट हुई, लेकिन 27 दिसंबर को 37.05 के आसपास स्टॉक आया, जहाँ पे 0.4 परसेंट की तेज़ी बनी। और 28 दिसंबर की बात करें स्टॉक आ गया 38.15 के आसपास, जहाँ पे 3 परसेंट की शानदार तेज़ी बनी। और 29 दिसंबर की बात करें तो 38.20 के आसपास क्लोजिंग थी, जहाँ पे 0.1 परसेंट की मामूली सी तेज़ी बनी। और कल एक जनवरी को 38.50 के आसपास क्लोजिंग थी, जहाँ पे 0.8 परसेंट की फिर से तेज़ी बनी। तो पिछले चार ट्रेडिंग सेशन से पॉजिटिव क्लोजिंग होती, भले बड़ी तेज़ी न बने लेकिन पॉजिटिव क्लोजिंग थी और 38 के आसपास ही स्टॉक था और आज भी क्लोजिंग 38 के आसपास ही रही है। एक तरह से देखें तो ये एक सपोर्ट बन रहा है इसका, निचले लेवल से इसने खरीदारी काफ़ी करने का लोगों को मौका दिया और अब 38 के आसपास स्टॉक सेटल होने की कोशिश कर रहा है। अब जो लोग कहते हैं कि इसमें कुछ कमाल नहीं होगा, इसमें कोई तेज़ी नहीं बनेगी, तो उनको ये ध्यान रखना चाहिए कि इससे पहले भी सुजलॉन बहुत समय तक कंसोलिडेशन मोड में रहा है। आप ये देख ही सकते हो कि एट रुपीज़ की प्राइस थी इसकी बीस मई 2022 को, और आप देखें तो एट रुपीज़ के आसपास ही आपको दिखाई देगा तेईस अप्रैल 2023 को, यानी कम से कम एक साल तक स्टॉक आपको आठ रुपये के आसपास दिखाई देगा। बहुत लंबा पीरियड लगा, उस समय भी बहुत लोग परेशान होते थे। वैसे हम तो रेगुलर इस पर वीडियो बनाते बहुत सालों से, जब इसकी प्राइस एक दो रुपये के आसपास थी। बहुत सारा पीरियड देखा है, काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन पीरियड आता है और इसके पीछे वजह है कम समय में बड़ी प्रॉफिट होना, और बड़ी प्रॉफिट के बाद में प्रॉफिट बुकिंग बिल्कुल आएगी। तो इसीलिए एक साल तक ये स्टॉक रहा है आठ रुपये के आसपास, और अभी भी ये काफ़ी पीरियड जो है थोड़ा बाकी है और जल्दी यहाँ पे एक शानदार तेज़ी बन सकती है। तो क्यों आप ये देख ही सकते हो कि काफ़ी कम समय में सिर्फ अट्ठाईस अप्रैल 2023 के आसपास जो आठ रुपये के आसपास स्टॉक था वो सत्रह नवंबर 2023 को देख सकते हो कि 44 तक पहुँचा है। पाँच गुना हो गया आपका निवेश सिर्फ छः से सात महीनों में। तो कम से कम एक साल तक आठ रुपये के पास पड़े रहने के बाद जब दौड़ना शुरू हुआ तो काफ़ी कम समय में इसने ज़बरदस्त रिटर्न दिया, पाँच गुना। तो अब ये थोड़ी समय के लिए तो आपको स्टॉक नीचे दिखाई देगा, लेकिन जल्दी फिर से यहाँ पे ऐसी ही शानदार तेज़ी की शुरुआत होगी और जब अब की बार दौड़ेगा तो ये थ्री डिजिट को क्रॉस कर जाएगा, और इसीलिए फिर आपके हाथ से मौका ना छूट जाए, इसलिए इसमें ये मौका अच्छा है, इसमें निवेश शुरू कर दे। यह अब एक लंबी रेस के लिए तैयार हो चुका है। सबसे जो बड़ी बात है कि suzlon energy M F I index में Mid Cap में शामिल होने जा रहा है। बिल्कुल आप देख सकते हो कि इस सप्ताह में ही जल्दी ही अपडेट आ सकती है, खबर आ सकती है। यह लार्ज कैप की जगह पे, सॉरी, यह एम एफ आई में Mid Cap का हिस्सा बनेगा, जिससे काफ़ी बड़ा निवेश आना शुरू हो जाएगा। एक देख सकते हो कि स्टॉक की एक रेपुटेशन बढ़ जाती है। Mid Cap, स्मॉल कैप में बहुत सारे निवेशक निवेश नहीं करते, लेकिन उनका इन्वेस्टमेंट भी आएगा Mid Cap बनने की वजह से, तो काफ़ी नया निवेश शुरू हो जाएगा। इसके अलावा दूसरी और भी कंपनी जिसमें मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स है, Kalyan jewellers, Ajanta pharma, S J V N limited, Exide industries, ये भी M F I semi categories के अंदर Mid Cap के स्टॉक बन जाएंगे। तो काफ़ी शानदार निवेश आना शुरू हो जाएगा और सुजलॉन भी कमाल करेगा।
दूसरी तरफ देखिए सुजलॉन का जो अचीवमेंट है सबसे बड़ा, ग्रेट प्लेस टू वर्क का इनको सर्टिफिकेट दिया है, यानी दिसंबर 2023 से लेकर दिसंबर 2024 के लिए जो एम्प्लॉयज़ है उनके लिए सबसे अच्छी जगह जहाँ पे एम्प्लॉयज़ को अच्छे से ट्रीट किया जाता है, उनको सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती है। तो सुजलॉन ऐसा नहीं है कि सिर्फ बिजनेस करने के तरीके से ही आप तेज़ी से उसका कारोबार बढ़ा, लेकिन वो अपने एम्प्लॉयज़ का भी पूरा ध्यान रखते हैं और इसीलिए इनको ये सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया गया और ये 2019 में भी इनको सर्टिफिकेट मिला था। ये सबूत है कि सुजलॉन से संबंधित जो लोग हैं उनको सबको बेनिफिट मिला, चाहे एम्प्लॉयज़ हो या फिर शेयर होल्डर हो। अब पिछले दिनों भले ही बहुत कुछ यहाँ पे ख़राब गुजरा, क्योंकि बहुत भारी भरकम लॉस में आ गई थी सुजलॉन, बिजनेस उतना नहीं चल रहा था, कंपनी की जो ई रिजर्व प्रक्रिया थी वो भी नुकसानदायक थी इस सेक्टर के लिए और इस वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम आई, लेकिन अब वो सारी खत्म होती हुई दिखाई देगी। सरकार का पूरा सपोर्ट भी मिल रहा है, सरकार जितना चाहे उतना लोन भी प्रोवाइड कर रही है और इनके पास ऑर्डर की कोई कमी नहीं है, लगातार बड़े ऑर्डर मिल रहे हैं। ऐसे में सुजलॉन आने वाले इसमें एक अच्छा कमाल कर सकता है। अब आप देखिए इसकी जो वर्ल्ड वाइड जो इंस्टॉल कैपेसिटी है वो 20.3 गीगावाट तक पहुंच चुकी है। 17 कंट्रीज़ के अंदर कंपनी का कामकाज है, इनका हेडक्वार्टर पुणे में है। अब आप देख सकते हो कि कंपनी लगातार नए विंड टर्बाइन का निर्माण कर रही है जो काफ़ी ज़्यादा ऊर्जा का निर्माण कर रहे हैं। अब आप देखिए इनकी जो फैसिलिटी देखें तो 14 लोकेशन है इंडिया के अलग अलग और 28 साल का इनके पास एक्सपीरियंस है, जिसके दम पे यह तेज़ी से पदार्पण कर रहे इस बिजनेस में आगे बढ़ रहे हैं और बहुत सारे बड़े कॉर्पोरेट हाउस के साथ बिजनेस टाइप करें। करीब 6000 एम्प्लॉयज़ की इनके पास वर्क फोर्स है, जिनके पास काफ़ी अनुभव है। इंडिया की नंबर वन टरबाइन कंपनी है और इनका पोर्टफोलियो देखें तो 14.3 गीगावाट का जो टोटल एसेट है और 6 गीगावाट का install capacity out of India, यानी इंडिया से बाहर है। इस तरह से ये 20 गीगावाट की कैपेसिटी है। 2 मेगावाट के बाद 3 मेगावाट सीरीज भी शुरू कर दी गई है। और आप देख सकते हो कि इन्होंने जो लेटेस्ट अब 144 एस 3 मेगावाट सीरीज जो लॉन्च की है उसको R L M M listing certificate भी मिल चुका है सरकार की तरफ से, यानी अब कमर्शियल रूप से इस जो नई विंड टर्बाइन है उसको बेचेंगे और ये तो बहुत ही शानदार है, गेम चेंजर होगी सुजलॉन के लिए। तो कुल मिला के ये जो सारी बातें ये साबित करिए कि सुजलॉन मजबूत है और आने वाले समय एक शानदार तेज़ी आ सकती है। और अब रिजल्ट भी आने वाला हमारे सामने क्वार्टर थ्री का बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है। आप देख ही सकते हो इनका रेवेन्यू लगातार बढ़ रहा है। 2019 में जहाँ पे 5024 करोड़ के आसपास था, वो 2023 में बढ़ के 5970 करोड़ तक पहुंच गया। बात करें इनके प्रॉफिट की तो 2019 में 1531 करोड़ का बड़ा लॉस था। 2023 में पहली बार कंपनी को 2887 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो जो कंपनी लगातार लॉस में थी वो प्रॉफिट में आ चुकी है, सारे गिरवी शेयरों को छुड़ा लिया गया है। इसके अलावा सबसे बड़ी बात है कंपनी ने अपने कर्ज को चुका दिया है, कंपनी डेट फ्री हो चुकी है। ऐसे में ये स्टॉक कमाल करेगा और ये बहुत अच्छा मौका है आपके पास, बिना डरे निवेश करें। आने वाले समय सुजलॉन आपको मालामाल कर देगा, यानी अपनी पुरानी हाई 400 को क्रॉस करने को स्टॉक तैयार है। काफ़ी कम समय उस लेवल तक जा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.